नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम pfms पोर्टल में किस तरीके से payment करना है, किस तरीके से expenditure क्रिएट करना है, उसके बारे में जानेंगे। किसी भी वेंडर्स या व्यक्ति को payment करने के लिए सबसे पहले हम वेंडर्स को ऐड करना है तो उसके बारे में हमने एक कंप्लीट वीडियो बनाया था। अगर वह वह आपने नहीं देखा है तो आई बटन में जाकर या डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। तो वेंडर्स क्रिएट करने के बाद सबसे पहले हम payment जो करना है उसके लिए ऑपरेटर या मेकर या कोषाध्यक्ष की जो आईडी है उसमें हम लॉगिन कर लिए हैं। और लॉगिन करने के बाद आप देख पा रहे हैं सबसे पहले हमें कहाँ पे जाना है, expenditure पे जाना है। Expenditure पे जाने के बाद आप देख पा रहे हैं add new, add new button यहाँ पे हमें क्लिक करना है। और एड न्यू पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस प्रकार से एक नया पेज ओपन होता है। स्कीम और प्रोजेक्ट में हमें कुछ चेंज नहीं करना है। और नीचे देख पा रहे हैं बैंक अकाउंट, तो बैंक अकाउंट आपकी संस्था का दिखेगा। उसके बाद आप देख पा रहे हैं expenditure डन फॉर, तो यहाँ पे आप वेंडर और बेनिफिशरी दिखेगा। तो हमें वेंडर्स को payment करना है तो वेंडर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। वेंडर्स को जैसे ही सेलेक्ट करते हैं इस तरीके से हमारे सामने एक हाइपर लिंक आ जाता है। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं सेलेक्ट वेंडर पे। तो जो भी वेंडर्स की हमने मैपिंग की है या वेंडर्स को वेट ऐड किया है वह हम इस हाइपर लिंक पे क्लिक करते हैं तो वह हमारे सामने ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे कि हमें किस वेंडर्स को क्या करना है, payment करना है। तो यहाँ से हम उसे सबसे पहले सेलेक्ट कर लेते हैं और जैसे ही सेलेक्ट करते हैं तो उसका नाम यहाँ पे शो होने लगता है। लेटर ऑफिस ऑर्डर नंबर, तो यहाँ पे हम अपनी संस्था का एसएमसी का बैठक लेने के बाद जो भी notsheet तैयार किए हैं प्रस्ताव पास होने के बाद, तो उस notsheet में जो हम क्रमांक दिए हैं उसके आधार पे यहाँ पे हम देख पा रहे हैं इस क्रमांक को वहाँ पे हम डेट सहित डाल लेंगे। notsheet कैसे तैयार करना है उसका यहाँ प्रारूप दिया जा रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख पा रहे हैं विषय जिस भी मद के अंतर्गत आपको व्यय करना है उस मद का यहाँ पे विषय में हम डाल देंगे। उसके बाद जो भी यहाँ का डिटेल है, कौन कौन से आदेश के अंतर्गत आप उस मद का व्यय करेंगे उसके अंतर्गत आदेश क्रमांक यहाँ पे आप फिलअप कर लेंगे। जैसे आप देख पा रहे हैं शाला अनुदान को खर्च करने के संदर्भ में इस तरीके से हमें एक आदेश प्रसारित हुआ था। तो यहाँ पे जो आदेश क्रमांक है उसे हमने वहाँ notsheet पे फिलअप कर दिया है। इसी तरीके से अलग-अलग मद जो भी है उनके अलग-अलग आदेश जारी होते हैं, तो उस आदेश क्रमांक के तहत आप अपना notsheet तैयार कर सकते हैं। लेटर ऑफिस ऑर्डर नंबर जो भी है उसको यहाँ पे हम डाल लेते हैं। उसके बाद देख पा रहे हैं यहाँ पे office order letter attachment if any choose file upload का ऑप्शन दिख रहा है, तो इसे अपलोड करना कंपलसरी या मैंडेटरी नहीं है। इसके बिना भी हम आगे बढ़ सकते हैं, इसके बिना हमारा काम चल सकता है। तो आगे देख पा रहे हैं आप सैंक्शन डेट, जिस डेट में सैंक्शन करना है उसका यहाँ पे चयन कर लेते हैं।
उसके बाद है एक्चुअल ट्रांजैक्शन डेट, जिस डेट में हमें ट्रांजैक्शन करना है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आप देख पा रहे हैं टोटल अमाउंट, तो जितना भी अमाउंट का हमें वेंडर्स को payment करना है यहाँ पे हम उसे भर लेते हैं। उसके बाद देख पा रहे हैं नरेशन, तो नरेशन में हमें जो भी उससे संबंधित जानकारी जिसको payment करना है वेंडर की, किस के लिए payment करना है उसकी जानकारी यहाँ पे हम भर लेते हैं। जैसे मैं नरेशन पे यहाँ हेड मास्टर्स एचएम की एसएमसी का ट्रेनिंग हुआ था, उसके संबंध में जो आदेश जारी हुआ था उसको payment करना है, एचएम के अकाउंट्स में ट्रांसफ़र करना है, तो यहाँ पे हम एचएम एसएमसी ट्रेनिंग डाल लेते हैं। जिस भी वेंडर को आपको payment करना है उससे संबंधित यहाँ पे नरेशन आप अपनी सुविधा अनुसार डाल सकते हैं। नीचे जाके हम सेलेक्ट स्कीम कंपोनेंट का हाइपर लिंक है वहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन होता है। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के जो ग्रांट्स हैं उसका डिटेल देख पा रहे हैं। साथ ही साथ देख पा रहे हैं यहाँ पे अलग-अलग ग्रांट्स के लेफ्ट साइड में आप देख पा रहे हैं प्लस का साइन बना है, तो वेंडर्स को जिस भी ग्रांट्स के अंतर्गत भुगतान करना है उसे हमें यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि एनुअल ग्रांट्स पे हम क्लिक करते हैं तो इसके अलग-अलग जो ऑप्शंस है, टीचर्स ग्रांट, स्कूल ग्रांट्स और अलग-अलग वे सभी हमारे सामने ओपन हो जाते हैं। स्कूल ग्रांट पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो देख पा रहे हैं primary, upper primary, high school और हायर सेकेंडरी के डिटेल सामने आ जाते हैं। तो यहाँ से हम सेलेक्ट करके अपनी जिस भी सेक्शन में हम आते हैं उसके अंतर्गत सेलेक्ट कर सकते हैं। चूँकि हमें यहाँ पे एसएमसी ट्रेनिंग के अंतर्गत एचएम को भुगतान करना है तो यहाँ पे हम एसएमसी ट्रेनिंग को सेलेक्ट कर लेते हैं। एक्सपेंस टाइप देख पा रहे हैं तो यहाँ पे रेवेन्यू और कैपिटल है, तो छोटे खर्चों के लिए रेवेन्यू हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद परसेंटेज और अमाउंट दिख रहा है, तो अमाउंट डालने के बाद परसेंटेज ऑटोमेटिक शो हो जाता है। इसके बाद एड पे क्लिक करते हैं। एड पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस तरीके से जो वेंडर्स है उसका डिटेल सामने आ जाता है। इस तरीके से जिस वेंडर को हमें payment करना है उसका डिटेल्स हमारे सामने आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं उसके डिटेल्स, जो भी अमाउंट है उसे चेक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट ऑप्शन है और नीचे में रिमूव है। अगर कोई त्रुटि है, मिस्टेक है तो यहाँ से हम रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद सेव बटन पे क्लिक करते हैं। सेव बटन पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने इस तरीके से एक वाउचर क्रिएट हो जाता है, तो इसे नोट करके रख लेना है। इसके बाद हम ओके पे क्लिक करते हैं। तो ओके पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने expenditure डिटेल सेव्ड सक्सेसफुली, साथ ही साथ प्रोसीड विथ पे डिटेल, इस तरीके से ऑप्शन आता है। तो प्रोसीड विथ पे डिटेल आने के बाद यहाँ पे हम यस पे क्लिक करते हैं। यस पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो इस तरीके से जो वेंडर्स है उसकी पूरी डिटेल हमारे सामने आ जाती है। यहाँ से हम उसे चेक कर लेते हैं। उसके बाद आप देख पा रहे हैं इंस्ट्रूमेंट टाइप है तो इंस्ट्रूमेंट टाइप पे यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं चेक के थ्रू या प्रिंट पेमेंट एडवाइस के थ्रू हमें पेमेंट करना है, तो यहाँ पे हम प्रिंट पेमेंट एडवाइस के थ्रू पेमेंट करना है तो उसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम ऐड पे क्लिक करते हैं। जैसे ही सेव पे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक इस तरीके से ऑप्शन आता है जिसमें ई पेमेंट डिटेल और ई पेमेंट डिटेल के अंतर्गत जिसको भी वेंडर्स को पेमेंट करना है उसका पूरा detail, party name, IFSC code, account number और नरेशन पासबुक, अमाउंट के साथ नरेशन पासबुक दिख रहा है। तो हमें पासबुक में जो भी नरेशन देना है उसे हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। और बगल में आप देख पा रहे हैं डिलीट का ऑप्शन है, अगर आप इसमें डिलीट करना है तो डिलीट भी इसको कर सकते हैं। चूँकि मुझे एचएम को एसएमसी ट्रेनिंग के लिए जो अमाउंट है उसे ट्रांसफ़र करना है तो मैं नरेशन पासबुक में उसे यहाँ टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करते हैं। कंफर्म पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने pay detail has been confirm करके ऑप्शन आता है, साथ ही साथ सबमिट फॉर अप्रूवल। तो सबमिट फॉर अप्रूवल पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो मेकर या ऑपरेटर की जो आईडी है वहाँ से ये जो पेमेंट करना है वेंडर को, वह चेकर की या फिर जो हमारे सचिव हैं या कहना चाहिए जो अप्रूवर है उसकी आईडी में चला जाता है। अप्रूवर या सचिव की आईडी में किस तरीके से अप्रूव करना है उसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। ऐसे ही वीडियो के लिए आप सभी हमारे साथ जुड़े रहिए। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगा हो तो Like, share और subscribe करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.